जालौन में एक युवक का तालाब में पैर फिसल गया, जिसके तालाब में डूबकर उसकी मौत हो गई। मामले की सूचना ग्रामीणों ने पुलिस को दी है। मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को तालाब से बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। मामला उरई कोतवाली क्षेत्र के रिनिया गांव का है, जहां का निवासी प्रेम प्रकाश बीती रात अपने खेत पर गया था। देर रात वह खेत से घर लौट रहा था, तभी तालाब के किनारे उसका पैर फिसल गया, जिससे वह तालाब में डूब गया। सुबह के समय सैर पर निकले ग्रामीणों ने उसका शव तालाब में पड़ा देखा, जिसके बाद मौके पर भारी भीड़ जमा हो गई। मृतक के परिजनों व ग्रामीणों ने मामले की सूचना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है।
जो वो होटल से आ रहा था सर, और तालाब से उधर से आने के तालाब पे उसकी पैर खिसक गई, ने का भाव है। सुबह हमने सबने सुनी सब, तो हमारे आदमी चल जाए सबने भागी देख के लाने। उसकी मौत हो गई। ऐसी जा से मौत भाई सब, और कुछ नहीं भाव लड़का हमारो सब।
घटना हमारे यहाँ एक व्यक्ति गांव का तालाब में डूब के डेथ हो गई है। वो अपने हार हार से कहीं से खेत से वगैरह से आ रहे होंगे, तो नाइट में या जो भी हुआ हो, ये सब नाइट में तालाब में चले गए। सुबह किसी व्यक्ति ने, गांव के लोगों ने देखा तो गांव के सारे लोग इकट्ठे हो गए वहाँ। फिर पुलिस को इन्फॉर्मेशन की गई, बाकायदा पुलिस फोर्स यहाँ आया, उनका डेड बॉडी तालाब से बाहर निकाला गया।
पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर विभिन्न कर्मचारी संगठनों द्वारा लगातार अपनी मांग बुलंद की जा रही है, जिसके चलते जालौन में आज संयुक्त कर्मचारी मोर्चा संगठन के कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर सरकार की शुद्धि बुद्धि के लिए हवन किया। इस दौरान उन्होंने मांगों की पूर्ति हेतु जमकर नारेबाजी की। बता दें कि जालौन के मुख्यालय उरई स्थित गांधी चबूतरे पर संयुक्त कर्मचारी मोर्चा के बैनर तले दर्जनों कर्मचारी एकत्रित हुए, जहां उन्होंने पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर प्रदेश सरकार की शुद्धि बुद्धि के लिए हवन का आयोजन किया। सभी कर्मचारियों ने हवन में आहुति देकर अपनी मांगों को बुलंद किया। कर्मचारियों ने बताया कि पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लगातार वह आंदोलन कर रहे हैं, बावजूद इसके सरकार द्वारा अभी तक कोई कदम नहीं उठाया गया, जिसके कारण प्रदेशी आह्वान पर आज सरकार की शुद्धि बुद्धि के लिए हवन किया गया है। यदि उनकी मांगें पूरी नहीं होती तो उनका आंदोलन आगे भी जारी रहेगा।
हम उत्तर प्रदेश सरकार एवं केंद्र सरकार को सद्बुद्धि दे के जो दो हज़ार पाँच में हमारे शिक्षक कर्मचारियों की पेंशन बंद कर दी थी उसको बहाल करें। ये मांग हमारी एस फोर ने अभी पिछले दो महीने से तेजी लाई है। इसमें इन्होंने प्रत्येक जनपदों में जाकर प्रांतीय संगठन के पदाधिकारियों ने, जिसमें माननीय एस पी तिवारी जी, सुशील पांडे जी, योगेश त्यागी जी, विनय कुमार सिंह जी, ने प्रत्येक जनपदों में चेतना यात्रा निकालकर कर्मचारियों को जागृत किया है। उसी कड़ी में आगे का कार्यक्रम आज का उत्तर प्रदेश के सारे जनपदों में बुद्धि शुद्धि यज्ञ कर कर सरकार का ध्यान आकर्षण कराने हेतु, उनको सद्बुद्धि देने हेतु आज का कार्यक्रम बुद्धि शुद्धि यज्ञ किया जा रहा है। तो अगला कार्यक्रम हमारा इक्कीस तारीख से पांच जनवरी तक प्रत्येक जनपद में जेल भरो आंदोलन है, जिसमें एक पखवाड़ा कर्मचारी शिक्षक साथी जेल भरेंगे। अगर फिर भी नहीं मानती है सरकार तो अगला और बड़ी उग्र रणनीति जो तय करेगा उसको हम लोग अमली जामा पहनाकर अधिक से अधिक संख्या में सफल बनाएंगे।
हमीरपुर जिले में आज सुबह से ही सी बी आई का अवैध खनन पर शिकंजा कसता दिखाई दे रहा है। दरअसल पूरे मामले की शुरुआत वर्ष दो हज़ार सोलह से हुई थी, जब भी चंद्रकला डी एम हमीरपुर थी। अवैध खनन की जनहित याचिका पर उच्च न्यायालय इलाहाबाद ने मामले को संज्ञान में लेते हुए सी बी आई जांच करवाई थी। सी बी आई कल रात में से ही रमेश मिश्रा, जो कि वर्तमान में समाजवादी पार्टी के एम एल सी हैं, उनके घर में छापेमारी की। साथ ही पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि के घर में भी छापेमारी की। पूरे मामले में कुछ अहम दस्तावेज भी सी बी आई के हाथ लगे हैं। अवैध खनन मामले पर हमीरपुर जिला हमेशा सुर्खियों में रहा है। पूरे मामले की जांच हाईकोर्ट में सी बी आई को दी थी, जिसके बाद से आज हमीरपुर मुख्यालय में वर्तमान एम एल सी रमेश मिश्रा, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि संजय दीक्षित के घर में छापेमारी की। पूरे मामले में ग्यारह लोगों पर एफ I R भी सी बी आई ने दर्ज करवाई है। साथ ही गिरफ्तारियां भी संभव हैं। तत्कालीन जिलाधिकारी रही बी चंद्रकला पर भी सी बी आई का शिकंजा कसता दिखाई दे रहा है। सीनियर I A S B Chandrakala के कई ठिकानों पर भी सी बी आई ने छापेमारी कर रही है। सी बी आई की कार्रवाई अभी सुबह से ही जारी है। अयोध्या में आज बौद्ध धर्मावलंबियों का जमावड़ा हुआ। अवसर था शिक्षिका और समाजसेवी सावित्रीबाई फुले के जन्मोत्सव समारोह और बुद्ध विहार के स्थापना दिवस पर भगवान बुद्ध की मूर्ति के अनावरण का। समारोह में देश विदेश में आने जाने वाले बौद्ध धर्मगुरु और विचारक शामिल हुए। प्रतिमा का अनावरण सारनाथ के प्रसिद्ध धर्मगुरु भंते स्वरूपानंद महाथेरा ने बौद्ध रीति रिवाज से धार्मिक जयघोषों के बीच किया। अयोध्या के चौदह चौकसी परिक्रमा क्षेत्र के अंतर्गत भीखी का पुरवा में स्थित बुद्ध विहार में उन्होंने कहा कि विश्व शांति के लिए आज भी भगवान बुद्ध के दिए गए विचार प्रासंगिक है और बुद्ध ने समता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुत्ता की बात की, साथ ही शील समाज की भी बात की। इसलिए जहां बुद्ध है वहां युद्ध नहीं आता और कर्म की प्रधानता देते हुए लोक कल्याण का संदेश दिया है, जिसे हम ऐसे आयोजनों के माध्यम से जन जन तक पहुंचाने का कार्य कर रहे हैं।
भगवान बुद्ध ने जो संदेश दिया था, विश्व में शांति के लिए संदेश दिया था, और आज यदि हम बुद्ध के संदेशों को स्वीकार कर ले तो युद्ध की जरूरत नहीं पड़ेगी।
यदि हम बुद्ध के संदेशों को स्वीकार कर ले तो आज जो युद्ध की स्थिति बन रही है वो नहीं बनेगी, एकदम मानव में शांति आ जाएगी। बुद्ध ने समता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुता की बात की है और भाईचारे की बात की है, शील समाधि प्रज्ञा की बात की है। यदि हम सब शीलवान हो जाएं तो युद्ध कहां से आएगा? युद्ध आ ही नहीं सकता है। जहां बुद्ध है वहां पर युद्ध नहीं आता है। मनुष्य अपने कर्मों से बड़ा होता है, अपने कर्मों से गिरता है। इसलिए बुद्ध ने कर्म के महत्व को स्वीकार किया है। और यदि हम कर्म अच्छा करेंगे तो हमारे कर्म ही हमको अच्छा फल देंगे, और कर्म हम बुरा करेंगे तो कर्म ही हमारे बुरा फल देंगे। इस संस्कृति को कायम करने के लिए भगवान बुद्ध ने अपना एक संदेश लोक कल्याण के लिए दिया था। उसी संदेश का हम लोग पालन कर रहे हैं और जितने संत महात्मा हैं उनकी वाणी का उच्चारण करेंगे ताकि सब लोग सुखी हों, सबका मंगल हो।
आज का कार्यक्रम जो है ये बौद्ध विहार के स्थापना दिवस एवं भारत की प्रथम महिला शिक्षिका माता सावित्रीबाई के जन्मोत्सव समारोह के उपलक्ष्य में रखा गया था। इसका मुख्य उद्देश्य है भारतवर्ष में तथागत गौतम बुद्ध द्वारा प्रतिपादित बौद्ध धर्म को डॉक्टर अंबेडकर वाद के थ्रू प्रसारित करना और लोक कल्याण की बात करना।
भाजपा विधि प्रकोष्ठ के अधिवक्ता सम्मेलन में पहुंचे प्रदेश के कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि आज़ादी के बाद उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने काफ़ी संख्या में जज के पदों का सृजन किया है। उन्होंने बताया कि छह सौ से अधिक पद सिविल जज जूनियर डिवीजन के व सौ पद सिविल जज सीनियर डिवीजन के सृजित किए गए हैं। इसी तरह से सौ पद अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश के व एक सौ दस नई पारिवारिक अदालतों का भी गठन किया गया है। बढ़ते मुकदमों के सवाल पर कानून मंत्री ने कहा कि प्रदेश के सभी जिलों में स्थायी लोक अदालतों का भी गठन किया गया है ताकि मुकदमों का निस्तारण जल्द से जल्द हो सके। उन्होंने कहा कि लोक अदालतों में किए गए निर्णय की अपील सुप्रीम कोर्ट में भी नहीं होती, जिसके कारण मुकदमों में भारी कमी आ रही है। उन्होंने बताया कि प्रदेश में एक सौ पच्चीस फास्ट ट्रैक कोर्ट व पच्चीस नई fast track court S C S T समाज को न्याय देने के लिए गठन किया गया है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अयोध्या में आयोजित भाजपा विधि प्रकोष्ठ के अवध प्रांत के अधिवक्ता सम्मेलन में शिरकत करने पहुंचे थे। अधिवक्ता सम्मेलन में अवध प्रांत के सोलह जिलों के अधिवक्ता शामिल हुए।
उत्तर प्रदेश सरकार ने आज़ादी के बाद पहली बार इतनी बड़ी संख्या में नए पद सृजित किए हैं, जिसमें छह सौ से अधिक पद सिविल जज जूनियर डिवीजन जिनका इम्तहान चल रहा है, सौ पद सिविल जज सीनियर डिवीजन, सौ पद अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश स्तर के, एक सौ दस नई पारिवारिक अदालतें, सभी जनपदों में स्थायी लोक अदालतें, एक सौ पच्चीस नए फास्ट ट्रैक कोर्ट जिसमें सौ माताओं बहनों पर अत्याचार अनाचार को शीघ्र न्याय देने के लिए और पच्चीस नए fast track court S C S T समाज को शीघ्र न्याय देने के लिए। इसके अतिरिक्त हमने सभी जनपदों में स्थायी लोक अदालतें गठित की हैं, एक सौ दस नई पारिवारिक अदालतें नई सृजित की हैं और इसके अलावा हमने दस नए जो एक्सीडेंटल कोर्ट्स हैं उनका भी सृजन किया है। तेरह नए कमर्शियल कोर्ट्स का भी सृजन किया गया है। प्रदेश सरकार इस दिशा में बहुत ही गंभीर कदम उठा रही है। मुकदमे को निस्तारण के लिए स्थायी लोक अदालतों के गठन के माध्यम से बड़ी संख्या में लाखों मुकदमे निस्तारित किए जा रहे हैं। आपको पता है, लोक अदालत से एक फैसला आने के बाद फिर उसका अपील सुप्रीम कोर्ट में भी नहीं की जा सकती। बड़ी संख्या में हमारे जो न्यायमूर्तिगण हैं इस दिशा में लगे हुए हैं और हमें बड़ी सफलता मिल रही कि मुकदमों में तेजी के साथ कमी आ रही है। आप अयोध्या धाम में आज खड़े हैं और मर्यादा श्री पुरुषोत्तम राम जी का मंदिर इसके लिए अपील करते हैं और लोकतंत्र में जन भावनाओं के आधार पर भी निर्णय लिए जाते हैं। मैं माननीय उच्चतम न्यायालय से अपील करूंगा कि जन भावनाओं को देखते हुए शीघ्र इसमें निर्णय दें और जिससे भव्य मंदिर का निर्माण शीघ्र शुरू हो।
समस्त देशवासियों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। क्षेत्रवासियों को नगर पंचायत खुटार की तरफ से अनुपम शुक्ला अध्यक्ष, अधिशासी अधिकारी धर्मवीर सिंह एवं समस्त सभासदगण की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। चार साल पहले यानी कि दो अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में जिस स्वच्छता और सफाई की मुहिम चलाई थी, वह आज एक बड़े आंदोलन में तब्दील हो चुकी है, जिसका सकारात्मक रूप दिखने भी लगा है। नगर पंचायत खुटार में किए गए कार्य से हम आपको दिखाते हैं एक स्वच्छता की झलक। ये नजारा है शाहजहांपुर के नगर पंचायत खुटार का, जहां के चेयरमैन अनुपम शुक्ला ने कुछ दिन पूर्व कहा था कि दिन हो या रात नगर में कहीं भी कूड़ा करकट दिखाई नहीं देना चाहिए, क्योंकि उनका मकसद था कि नगर को साफ सुथरा बनाना, जो आज धरातल पर दिखाई दे रहा है, जिसका गवाह ये पक्की नालियां, गांव के पानी को बाहर करने के लिए ये पक्की सड़कें, लोगों के आवागमन के लिए और पात्रों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना, ये सुलभ शौचालय, गरीबों के घर भी रोशनी हो इसके लिए बिजली व्यवस्था। यहाँ पर स्वच्छता अभियान का एक अलग ही नजारा दिखता है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अब देश में स्वच्छता कवरेज दो हज़ार चौदह के करीब चालीस फीसद से बढ़कर नब्बे फीसद से अधिक हो चुका है। करीब नौ करोड़ शौचालय बनाए जा चुके हैं। साढ़े चार सौ से अधिक जिले, इक्कीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश खुले में शौच से मुक्त हो चुके हैं। इस बदलाव के वाहक आप सब हैं, जिन्होंने न केवल स्वच्छता के प्रति अपनी मानसिकता बदलते हुए इसकी संस्कृति अपनाई, बल्कि राष्ट्र और समाज को स्वस्थ सशक्त करने की अपनी भूमिका का भी निर्वाह किया।